Welcome to next exam. आज है तीन मई 2023 और तीन मई 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व टूना दिवस कब मनाया गया है? तो अभी दो मई को विश्व टूना दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। टूना ये क्या होता है? तो टूना एक मछली होती है और ये मानव के लिए भोजन का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। इसमें omega three, vitamin B twelve, protein और अन्य खनिज प्राप्त होते हैं। तो टूना के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल दो मई को ये विश्व टूना दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी एक मई को, एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया गया और एक मई को ही गुजरात और महाराष्ट्र दिवस भी मनाया गया। अच्छा, आज की इस वीडियो को हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को एक तेज गश्ती पोत और लैंडिंग क्राफ्ट सौंपा है? तो अभी अपने देश भारत ने मालदीव को एक तेज गश्ती पोत और लैंडिंग क्राफ्ट सौंपा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मालदीव, तो ये है मैप में मालदीव। मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। मालदीव की करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। और मालदीव के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Ibrahim Mohamed Solih. Next question है, हाल ही में कहाँ के राष्ट्रपति ने संविधान के पुनर्लेखन के लिए जनमत संग्रह जीता है? तो अभी उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति ने संविधान के पुनर्लेखन के लिए जनमत संग्रह जीता। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उज्बेकिस्तान, तो ये है मैप में उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या है? ताशकंद। उज्बेकिस्तान की करेंसी क्या है? उज्बेकिस्तानी सोम। और उज्बेकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? शवकत मिर्जियोव। कौन है? शवकत मिर्जियोव।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में एक दुर्लभ मेलानिस्टिक बाघ मृत पाया गया है? तो उड़ीसा में है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व, यहाँ पे एक दुर्लभ मेलानिस्टिक बाघ मृत पाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है वेलर द्वीप और वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने फाइव टी स्कूल ट्रांसफॉर्मेशन के तीसरे चरण की शुरुआत की। फाइव टी का मतलब क्या है? Technology, transformation, time, team work और ट्रांसपेरेंसी। अच्छा, उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला heavy lift logistic drone launch किया। उड़ीसा जून 2023 में इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप की मेजबानी करेगा और उड़ीसा सरकार द्वारा गंधमर्दन हिल रेंज को बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनावेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसेकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला है? तो अभी साजू बालकृष्णन ने सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं एयर मार्शल साजू बालकृष्णन, इन्होंने अभी सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला। अच्छा, अभी साइकिलिंग महासंघ के नए अध्यक्ष पंकज सिंह चुने गए। Association of asset reconstruction company के सीईओ हरिहर मिश्रा बने हैं। नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में अनंत माहेश्वरी को नियुक्त किया गया। शांतनु रॉय को बीईएमएल लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के सीएमडी के रूप में ए माधव राव को नामित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रणजीत गुहा का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो रणजीत गुहा ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे और अभी 100 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही, ये थे रणजीत गुहा, ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे लंदन में बाफ्टा फेलोशिप मिलने जा रहा है? तो अभी एक भारतीय मूल की ब्रिटिश अभिनेत्री हैं मीरा शियाल, इनको बाफ्टा फेलोशिप मिलने जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं ब्रिटेन में रहने वाली भारतीय मूल की प्रसिद्ध अभिनेत्री मीरा सियाल, इनको अभी British Academy of Film and Television Arts द्वारा बाफ्टा फेलोशिप मिलने जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Korean skin care brand Laneige ने किसे भारत के लिए फर्स्ट ब्रांड फेस के रूप में साइन किया? तो एक कोरियन स्किन केयर ब्रांड है लेनीज, इसने भारत के लिए फर्स्ट ब्रांड फेस के रूप में आथिया शेट्टी को साइन किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। भारत के लिए फर्स्ट ब्रांड फेस का मतलब एक तरह से यही हुआ कि भारत के लिए इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर आथिया शेट्टी को बनाया। अच्छा, केबीएम स्पाइसेस की ब्रांड एम्बेसडर परिणीति चोपड़ा बनी। एचएसबीसी इंडिया ने विराट कोहली को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। जियो सिनेमा ने रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। स्टार स्पोर्ट्स ने रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। लग्जर के ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली बने और वायकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में महेंद्र सिंह धोनी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में air chief marshal B R Chaudhari किस देश के चार दिवसीय दौरे पर गए हैं? तो हमारे एयर चीफ मार्शल हैं बी आर चौधरी यानी कि विवेक राम चौधरी, ये अभी श्रीलंका के चार दिवसीय दौरे पर गए हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप है श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अभी श्रीलंका के बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नोस्ट्रो खाता खोला है। दिवंगत सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं और 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त हुए हैं? तो जस्टिस टी एस शिवज्ञानम ये कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नामित हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस शिवज्ञानम और यही कलकत्ता उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने लेपजिग बुक पुरस्कार 2023 जीता? तो लेपजिग बुक पुरस्कार 2023 ये एक रूसी लेखिका है मारिया स्टेपानोवा ने, इन्होंने जीता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
ये है मारिया स्टेपानोवा। ये एक रूसी लेखक हैं और इन्होंने ही ये लीपजिग बुक पुरस्कार 2023 जीता। अच्छा, अभी दलाई लामा को चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। विद्या बालन को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला। वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली महिला इंडियन एयरफोर्स अधिकारी दीपिका मिश्रा बनी है और उत्साह पटनायक को मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में international apparel and textile fair कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी international apparel and textile fair ये दुबई में शुरू हुआ। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग में नंबर वन टेस्ट टीम कौन सी बनी है? तो अभी आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग जारी की गई, इसमें number one test team India बनी है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इंडियन टीम नंबर वन पे है, ऑस्ट्रेलिया सेकंड नंबर पे पहुंच गया है और इंग्लैंड थर्ड नंबर पे पहुंच गया है। अब आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना कब हुई? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। कौन है? ग्रेग बार्कले। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? जियोफ एलार्डिस। कौन है? जियोफ एलार्डिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे किंग चार्ल्स तृतीय द्वारा मानद एमबीई से सम्मानित किया गया? तो अभी किंग चार्ल्स थर्ड के द्वारा मानद एमबीई से डॉक्टर एम एन नंद कुमार को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब माइंड में जरूर क्लिक कर गया होगा कि ये doctor M N Nand Kumar कौन है। तो ये एक प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और लंदन में भारतीय विद्या भवन केंद्र के कार्यकारी निदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अट्ठावन साल बाद सात्विक और चिराग की जोड़ी ने एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो अभी अट्ठावन साल के बाद सात्विक और चिराग की जोड़ी ने एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है सात्विक और चिराग की जोड़ी, इसी ने गोल्ड मेडल जीता है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य को स्वच्छता के लिए हुडको पुरस्कार मिला है? तो अभी उत्तर प्रदेश को स्वच्छता के लिए हुडको पुरस्कार मिला, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अच्छा, मैंने अप्रैल के वीकली वीडियोस बनाए हैं। ये अप्रैल के फोर्थ वीक का वीडियो है। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है तो इसे आप एक बार ज़रूर देखिए। वीकली वीडियो देखने से होता क्या है, पूरे वीक का रिवीजन हो जाता है। आपको यूट्यूब पर सिर्फ fact study weekly current affairs search करना है। क्या सर्च करना है? Fact study weekly current affairs, और आपको ये वीडियो मिल जाएगा। एक बार इस वीडियो को आप देखिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.